सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। मैं Rohit Kumar UC live channel से आपके लिए नई क्लास लेके आया हूँ। जो हमारी general science जो हमने स्टार्ट की थी Physics, वो सारे ही जो हमने कंप्लीट कर ली है। तो जिन्होंने वो लेक्चर नहीं देखे वो पहले वो लेक्चर देखें ताकि आपको क्लैरिटी हो जाए कि हमने क्या क्या किया हुआ है। तो आज मैं आपके लिए जो क्लास लेके आया हूँ जिसमें हम क्या करेंगे, जो MCQ हैं, जो PYQ हैं, जो प्रीवियस ईयर में जितने भी पेपरों में आए हुए हैं, तो मैंने ये उठा के आपके लिए लेके आया हूँ। तो उम्मीद करूँगा कि आप मेरा आंसर बताने से पहले अपना आंसर ज़रूर एनालाइज करें ताकि मुझे भी पता चल जाए कि आप वीडियो को कितनी ध्यानपूर्वक से देख रहे हैं। तो ये मेरा पहला पार्ट है MCQ का। इसी तरह दूसरा पार्ट भी आएगा। तो हमारे साथ UC live channel के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें। और इसके बाद मैं general science इसमें इसके बाद जो मैं क्वेश्चन लेके आऊँगा, PYQ लेके आऊँगा, जो आपका SSC CGL का पेपर है उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, जिसमें हम जो हमारे पास जितने भी GS के जितने भी क्वेश्चन है, चाहे वो पॉलिटी के हों, चाहे वो हिस्ट्री के हों, चाहे वो जियोग्राफी के हों, चाहे वो general science के हों, तो सारे क्वेश्चन जितने भी हैं वो सारे हम डिस्कस करेंगे। तो हमारे साथ जुड़कर अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि हमारे पास for which diode is use, कि जो हमारे पास एक डायोड होता है वो किस तरह का डायोड हम यूज़ करते हैं। तो हम करते हैं प्यूरिफिकेशन के लिए क्या करते हैं, डायोड का यूज़ करते हैं। कि हमारे पास जैसे AC है, ठीक है, AC को DC या जो हमारे पास जो AC है वो प्योर AC रहे तो उसके लिए हम किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करते हैं, तो वो हम करते हैं डायोड का, और वो किसके लिए, शुद्धि के लिए, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारे पास कहा गया है कि which among of the following develop the technology of the underground nuclear explosion, कि भाई भूमिगत जो परमाणु विस्फोट की तकनीक का जो विकसित की गई थी किसके द्वारा, इसके बारे में बताया गया था। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है doctor Homi J Bhabha, option number A is a right answer. Next है हमारे पास कि कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कोयला प्रति यूनिट सबसे अधिक गर्मी पैदा करता है। तो सबसे ज़्यादा जो गर्मी पैदा करता है जो कौन सा, वो हमारे पास कोयला है। तो ये पता नहीं कितनी बार कितने पेपरों में ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। तो इसका है ऑप्शन नंबर सी, जो हमारे पास एंथ्रासाइट है, that is the जो है वो क्या करता है, ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करता है पर यूनिट। अगर हमारे पास 1 kg अगर ये वाला कोयला होगा तो ये ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करेगा अदर 1 kg, जैसे कोल हो गया, जो हमारे पास लिग्नाइट हो गया या पिट हो गया। तो सबसे ज़्यादा जो हीट प्रोड्यूस करेगा वो कौन सा करेगा, ऑप्शन नंबर सी जो है वो है सही।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहा गया है which of the following wave is used to communication of the artificial satellite, कि जो हमारे पास हम जो उपग्रह, कृत्रिम उपग्रह द्वारा संचार के लिए निम्नलिखित में से कौन सी तरंगों का प्रयोग किया जाता है। तो इसका जो हमारे पास जो satellite हम छोड़ते हैं वहाँ से जो waves आती हैं वो कौन सी वेव होती हैं जी, वो होती हैं माइक्रो, कौन सी होती है, माइक्रोवेव का हम कम्युनिकेशन के लिए यूज़ करते हैं, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट हमारे पास कहा गया है कि जो हमारे पास which of the frequency modulation, जो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन होती है वो क्या होती है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन क्या करती है, तो ये हमारे पास जो है वो एक तरह का हमारे पास फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी रहती है। जो हमारे पास फ्रीक्वेंसी जो मॉड्यूलेशन होती है वो क्या होती है, फिक्स्ड फ्रीक्वेंसी होती है। क्या होती है, fixed frequency, option number A. Next हमारे पास कहा गया है कि when the speed of the car is double what will be the braking force of the car to stop the same distance। तो हमारे पास का इस मैं हिंदी में भी बताता हूँ, जब कार की गति दुगनी कर दी जाती है तो कार को उतनी ही दूरी पर रोकने के लिए जो ब्रेकिंग बल है वो कितना होना चाहिए। तो इसका जो हमारे पास ऑप्शन नंबर है ऑप्शन नंबर ए, जो इसका जो हमारे पास फॉर्मूला होता है वो होता है S is directly proportional to U square। तो देखिए u double कर दिया तो हमारे पास s कितना हो गया, यहाँ पे कितनी फोर्स लगेगी हमें रोकने के लिए, 4 u square. ठीक है, अगर पहले s लग रही थी तो अब कितनी लगेगी, 4u। Clear है जी बात। तो ऑप्शन नंबर इसका जो ए है that is the right answer. Clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहा गया है which dimensions of the following is the same that of the impulse। तो इम्पल्स हमारे पास मैंने आपको बताया था क्या होता था, फोर्स इनटू में time that is equal to J। तो ये हमारे पास फोर्स के डायमेंशन फॉर्मूले और जो हमारे पास जो इम्पल्स के डायमेंशन फॉर्मूले और जो मोमेंटम के डायमेंशन फॉर्मूले होते हैं वो सेम होते हैं। तो option number B is a right answer. Next है हमारे पास which of the following fundamental quantity, जो मैंने आपको फंडामेंटल जो मौलिक मात्रा मैंने आपको पढ़ाई थी, सबसे पहला जो लेक्चर था उसमें से हमारे पास 7 फंडामेंटल क्वांटिटी रहती थी, तो उसमें से कौन सी फंडामेंटल क्वांटिटी है जी, तो वो है हमारे पास जो टाइम। टाइम क्या है हमारे पास, ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ये वॉल्यूम क्या होता था, ड्राइव्ड होता था, वेलोसिटी उसमें होती नहीं थी, बल उसमें होता नहीं था। Option number B is a right answer. उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे साथ इन क्वेश्चनों को कर रहे होंगे और लास्ट में आप मुझे अपना स्कोर जरूर लिख के भेजें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कहा गया है कि अगर मैं डायामीटर जो हमारे पास एक जो कैपिलरी होती है उसके डायामीटर को डबल कर दूं तो जो पानी का लेवल है, का लेवल है वो कितना हो जाएगा? ठीक है जी, तो इसका जो सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, मतलब वो क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। अगर मैं डायमीटर को डी को बढ़ा दूं, मतलब जैसे हमारे पास कोई कैपिलरी होती है, ऐसे ट्यूब होती है, अगर मैं इसके डायमीटर को बढ़ाता हूँ तो मेरे पास जो उसका जो हमारे पास पानी का जो लेवल होगा वो क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। क्लियर है जी, option number B is a right answer. Next हमारे पास कहा गया है कि जो हमारे पास नीडल ऑफ आयरन, यहाँ पे बताता हूँ, लोहे की सुई को धीरे से रखने पर पानी की सतह पर क्यों तैरती है? तो क्यों तैरती है, इसका जो सही ऑप्शन है हमारे पास ऑप्शन नंबर, देखिए क्यों तैरेगी, मैंने आपको बताया था कि अगर कोई चीज़ तभी फ्लोट करती है जब उसकी जो डेंसिटी है वो क्या हो, लेस हो, किससे, जो जिस सब्सटेंस पे वो फ्लोट कर रही है। तो इसका सही ऑप्शन कौन सा हुआ, ऑप्शन नंबर जो हमारे पास देखिए इसमें लिखा हुआ है the density of the needle is less than the water density. ठीक है जी, ऑप्शन नंबर जो है हमारे पास, देखिए इसमें क्या होगा कि जो हमारे पास ये जो फ्लोट करेगी तो सुई की जो हमारे पास घनत्व होगा वो क्या होगा, कम होगा, किससे, पानी की डेंसिटी, तो वो क्या करेगी, फ्लोट करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कहा गया है कि the mass, जो हमारे पास तारों का द्रव्यमान सूर्य के द्रव्यमान से दुगना हो जाए तो उनका अंत कैसे होगा, उनको क्या बोला जाएगा, उनको बोला जाता है जो हमारे पास न्यूट्रॉन स्टार होते हैं। अगर किसी तारे का मास सूरज के मास से ज़्यादा हो जाए तो वो उनका जो अंत होगा वो उनका कैसे होगा, ऑप्शन नंबर ए जो है न्यूट्रॉन स्टार जो है इसका सही ऑप्शन। नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट हमारे पास कहा गया है कि जो हमारे पास बारिश की बूंदें बड़ी ऊंचाई से गिरती हैं, इसके बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। अगर बारिश की बूंदें ऊपर से गिरेंगी तो उनकी जो वेलोसिटी होगी, उनका जो वेग होगा, there velocity जो होगी वो क्या होगी, डिफरेंट होगी। ठीक है, हर एक ड्रॉपलेट की वेलोसिटी क्या होगी, डिफरेंट होगी। ठीक है, तो हमारे पास इसका जो सही ऑप्शन है ये यहाँ पे देखिए, they fall with the ultimately velocity with the different for the different droplet, कि हर एक बूंद की जो गति होगी वो क्या होगी, अलग अलग होगी। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर है। ये जो क्वेश्चन है ये किसी ना किसी एग्जाम में प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप इस लेक्चर को ध्यानपूर्वक देखें ताकि आपका कोई क्वेश्चन गलत ना हो। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास कहा गया है कि हमारे पास जो फोटो इलेक्ट्रिक जो फोटो स्टेट जो मशीन होती है जिससे हम फोटो स्टेट करते हैं वो किस टेक्निक पे काम करती है। तो इसका सही ऑप्शन है option number C, electrostatic image making. जो इलेक्ट्रोस्टैटिक इमेज मेकिंग होती है उस प्रिंसिपल पे, उस टेक्निक पे हमारी जो फोटो इलेक्ट्रिक फोटो स्टेट मशीन है वो काम करती है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास कहा गया है 1 किलो वाट 1 किलोवाट आवर जो है वो किसके इक्वल होगा, तो वो किसके इक्वल होगा, 6 मेगा जूल इक्वल होगा जी, 6। जो 1 किलो वाट है हमारे पास, ठीक है, वो क्या होता है, वो energy के यूनिट होते हैं, किसके यूनिट होते हैं, किलो वाट, ठीक है। तो मैंने इसकी आपको वैल्यू भी बताई थी 3.6 इंटू 10 रेज टू पावर 6, तो यहाँ पे हमारे पास 3.6, ठीक है जी। तो हमारे पास अगर मेगा क्या होता है, किलो होता है 10 रेज टू पावर 3, मेगा होता है 10 रेज टू पावर 6, तो ये आएगा 36 मेगावाट, 3.6। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है, ऑप्शन में 3.6 मेगावाट आएगा, ये ऑप्शन गलत है। तो यहाँ पे आप देखिए ये आएगा 3.6 मेगा जूल जो है वो क्या रहेंगे, इसके इक्वल होंगे। क्लियर है, ऑप्शन नंबर जो है हमारे पास ए ऐसे होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कहा गया है कि what is the minimum escape velocity of the rocket to launch the space, कि अगर मुझे किसी भी ऑब्जेक्ट को अर्थ के सरफेस से बाहर फेंकना है तो कितनी मिनिमम वेलोसिटी चाहिए। मैंने आपको बताया था कि अर्थ की एस्केप वेलोसिटी जो होती है वो कितनी होती है, 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड होती है। तो कौन सी ऑप्शन होगी, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है जी। और इसका जो हमारे पास फॉर्मूला होता है एस्केप वेलोसिटी का वो क्या होता है, अंडर रूट 2GR होता है। अंडर रूट 2GR हमारे पास आर कैपिटल होगा, आर होता है रेडियस ऑफ अर्थ, जी होता है ग्रेविटी, ठीक है। तो ग्रेविटी की वैल्यू कितनी होती है, 9.8 मीटर है पर सेकेंड का स्क्वायर। जो जी की वैल्यू होती है वो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम कहाँ पे होती है, अर्थ के सरफेस पे होती है। और जीरो कहाँ होती है, जो अर्थ का सेंटर होता है वहाँ पे जीरो होती है। सरफेस पे कितनी होती है, 9.8 मीटर पर सेकेंड होती है। जस्ट जैसे जैसे मैं अर्थ से ऊपर की तरफ जाता हूँ तो भी जी, अर्थ के ऊपर की तरफ जाऊँगा तो जी की वैल्यू क्या करेगी जी, डिक्रीज करेगी। अगर मैं अर्थ के नीचे की तरफ आऊँगा तो भी जी की वैल्यू क्या करती है, डिक्रीज करती है। और क्या बताया था मैंने आपको, और बताया था कि अगर कोई बंदा नॉर्थ जो बंदा है वो इक्वेटर से पोल की तरफ जाता है, इक्वेटर से पोल की तरफ जाता है, तो पोल की जो जी होता है वहाँ पे क्या होता है, ज़्यादा होता है किससे, जो जी होगी इक्वेटर पे। जो वेट होगा बंदे का, अगर वो इक्वेटर से, ये इक्वेटर है ये पोल है, अगर इक्वेटर से पोल की तरफ जाएगा तो उसका जो वेट है वो भी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। ये पेपर में क्वेश्चन आ चुका है, ध्यान रख लेना। तो ग्रेविटी जो होती है सबसे ज़्यादा कहाँ पे होती है, पोल पे होती है as compare to equator. Next question है हमारे पास, कहा गया है कि इसमें से रेनबो के लिए कौन सी जो स्टेटमेंट है हमारी सही है। जो ऑप्शन नंबर हमारे पास क्या कहा गया है, बी। जब हम इंद्रधनुष देखते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो सूर्य हमारे पीछे रहता है, और हम बारिश की बूंदों का सामना करते हैं। तो जो sun remains behind us and the we face the droplet. तो रेनबो जब बनता है तो उस टाइम जो सूरज होता है वो हमारे पीछे होता है। ये भी पता नहीं कितनी बार क्वेश्चनों में पेपर में आ चुका है, ठीक है जी। नेक्स्ट है हमारे पास जो ऑप्शन नंबर बी है वो इसका क्या है, सही आंसर है, ठीक है। अब हमारे पास नेक्स्ट जो splitting of the different colour of the light in the prism, कि प्रिज्म से जब भी हम किसी लाइट को क्रॉस करवाते हैं, वाइट लाइट आती है तो वो स्प्लिट हो जाती है कितने कलर्स में, 7 कलर्स में। तो इस फिनोमिना को क्या कहते हैं, इस फिनोमिना को कहते हैं हम डिस्पर्जन ऑफ लाइट, ठीक है। जो हमारे पास क्या होती है, ये डिस्पर्जन ऑफ जो लाइट होती है वो फिनोमिना। क्लियर है जी। तो हमारे पास जो स्प्लिटिंग ऑफ लाइट होगी वो हमारे पास उस फिनोमिना को हम क्या कहेंगे, प्रकाश का फैलाव, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर है। जो रेनबो बनता है वो भी किस फिनोमिना पे बनता है, वो भी हो क्या होता है, डिस्पर्जन ऑफ लाइट होती है। नेक्स्ट है हमारे पास कि अगर कोई boat will submerge when it displace the water equal to on, तो मैंने आपको बताया था एक नाव डूब जाएगी जब वे अपने बराबर पानी को विस्थापन करेगी, अपने वेट के जो उसका वजन है उसके अनुसार वो क्या करेगी, पानी का क्या करेगी, डिस्प्लेसमेंट करेगी। तो वो क्या करेगी, जो नाव है वो सबमर्ज होगी, मतलब आधी डूब जाएगी, ठीक है जी। नेक्स्ट है हमारे पास ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है, कहा गया कि अगर हमारे पास 5 मिलीमीटर और अब जो उसकी फ्रीक्वेंसी है, जो उसका जो हमारे पास फ्रीक्वेंसी है वो कितनी है, 10 है, कि दो तरंगे विपरीत दिशा में 20 मीटर की गति से यात्रा करती हैं, ठीक है। तो कहा गया कि distance between the them as जो उनके बीच में नोड बनेंगे उसके बीच में क्या दूरी होगी, तो क्या होगी जी, 0 होगी, क्योंकि एक वेव इस तरफ को जा रही है तो दूसरी वेव इस तरफ को जा रही है, तो नोड की दूरी कितनी होगी, ये नोड होता है तो कितनी होगी, 0। क्लियर है जी। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका वो सही ऑप्शन ए है। नेक्स्ट हमारे पास कहा गया है पहाड़ों पर बर्फ सूरज की से गर्म होने पर एक बार में नहीं पिघल सकती, क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो हमारे पास जो सन की लाइट आती है वो क्या हो जाती है, रिफ्लेक्ट हो जाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो बी है ये सूर्य से अधिकांश गर्मी को दर्शाता है, जो it reflect most of the heat from the sun. तो ये हमारे पास ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो क्या है, इसका सही आंसर है। ऑप्शन नंबर बी क्या है, इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास 21वां क्वेश्चन है, कहा गया है कि एक रेलवे प्लेटफॉर्म पर खड़ा एक व्यक्ति आने और जाने वाली ट्रेनों की सीटी सुनता है, सीटी सुनाई। तो देखिए जब हमारे पास ट्रेन आएगी तो फ्रिक्वेंसी क्या होगी, ज़्यादा होगी। अगर ट्रेन दूर जाएगी तो उसकी फ्रिक्वेंसी क्या होगी, मतलब उसकी आवाज़ क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। तो हमारे पास इसका जो सही ऑप्शन है, कहा गया ट्रेन आने पर उच्च पिच हो जाती है, कि जो हमारे पास ट्रेन जब हमारे पास आती है तो हमें आवाज़ कैसी सुनाई देगी जी, जोर से सुनाई देगी। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका वो सही आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास जो होलोग्राफी होती है, एक टेक्निक है, जो होलोग्राफी टेक्निक है वो किसके लिए यूज़ की जाती है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो होलोग्राफी जो होती है वो recording a permanent 3 dimensional photograph of a giving single colour और the multiple colour, मतलब 3D picture बनाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, होलोग्राफी का यूज़ किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका वो क्या है, सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहा गया है कि ice block with a piece of the lead, ठीक है, कहा गया है, हिंदी में बताता हूँ, इसमें बोला गया है कि एक बर्फ़ का टुकड़ा जिसमें लेड का एक छोटा एक टुकड़ा लगाया होता है पानी में तैरता है, यदि जल स्तर निरंतर स्तर को पिघला देता है तो क्या होगा। ये पहले जो देखिए इसमें कोई भी जो हमारे पास क्या करेगा, इसका जो पानी का जो लेवल है वो क्या करता जाएगा, फॉल्स करता जाएगा, डिक्रीज करता जाएगा। मतलब जो ऑप्शन नंबर बी है, कहा गया है the ice block with the piece of the lead embedded in it float in the water, if the ice melted the water level, water जो लेवल है वो क्या कर जाएगा, फॉल्स करेगा। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the velocity of the heat radiation in the vacuum, ठीक है, तो जो हमारे पास लाइट जो हीट आती है कहाँ से, वैक्यूम से, उसकी वेलोसिटी क्या होती है, इक्वल टू लाइट होती है। ऑप्शन नंबर ए, कि जितनी स्पीड से लाइट हमारे पास आती है उतनी स्पीड में क्या होगी, उसकी रेडिएशन की क्या होगी, हीट होगी, वेलोसिटी होगी। Option number A. Next question है जो प्लास्टिक जो मटेरियल है commonly use to making the gears wheels, तो जो प्लास्टिक है गियर व्हील बनाने के लिए आमतौर पर किस तरह का प्लास्टिक यूज़ किया जाता है, तो आपको पता होगा, तो वो कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी नाइलॉन्स जो होगा उसका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहा गया है which of the following is use to oven, तो ओवन जो होता है उसमें कौन प्रकार की, किस प्रकार की वेव यूज़ की जाती है, तो किस प्रकार की जी, माइक्रोवेव माइक्रोवेव्स, क्योंकि जो माइक्रोवेव्स होती है तब आती है जब बॉडी क्या करती है, रोटेट करती है, और रोटेट करती है उसकी वजह से क्या होती है, हीट प्रोड्यूस होती है। आपने ओवन देखा होगा, उसके बीच में वो चीज़ कैसे गर्म होती है, क्योंकि वो रोटेट हो रही है, और रोटेट होने की वजह से क्या होता है, energy प्रोड्यूस होती है, और वहाँ उस टाइम जो energy निकलती है वो कौन सी होती है, वो माइक्रोवेव्स होती है। क्लियर जी, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है हमारे पास, कहा गया है when heated from 0 degree to 10 degree Celsius the volume of the given mass of the water will be। अगर मैं टेम्परेचर को 0 डिग्री से 10 डिग्री के बीच में बढ़ाता हूँ तो जो हमारे पास द्रव्यमान है जल का आयतन क्या होगा, तो पहले तो वो डिक्रीज करेगा और फिर क्या कर जाएगा, बढ़ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी घटेगा और फिर क्या करेगा, बढ़ेगा। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहा गया है कि energy is the continuously created in the sun due to। तो जो हमारे पास मैंने आपको पढ़ाया था कि सन में जो energy आती है वो कौन सी हमारे पास रिएक्शन रहती है, जो हमारा लास्ट लेक्चर था तो मैंने बोला था वो कौन सी होती है, फ्यूजन, ऑप्शन नंबर ए। तो इसमें मैंने बोला था एक तो सन में होती है, एक और कुछ में होती है। आप हाइड्रोजन जो हमारे पास है, हाइड्रोजन का जो बॉम्ब होता है उसमें भी कौन सी प्रोसेस होती है, फ्यूजन होती है। अब फ्यूजन होती क्या है, मैंने आपको बताया था कि जो हमारे पास क्या होती है फ्यूजन की, जो हमारे पास छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स होंगे वो मिलकर क्या बनाएंगे, बड़ा मॉलिक्यूल बनाएंगे। उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, न्यूक्लियर फ्यूजन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जो हमारे पास कलिस ट्यूब होती है वो किस प्रिंसिपल पे जो यूज़ की जाती है, जो कहाँ यूज़ की जाती है, तो कहाँ यूज़ की जाती है हमारे पास जो एक्स रेज होते हैं उसमें यूज़ की जाती है। ऑप्शन नंबर जो हमारे पास सी है, that is the right answer. Next question है हमारे पास, which of the following use to regulating the electric supply. Electric supply को कंटिन्यू मतलब रेगुलेट करने के लिए किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है, तो उसको बोला जाता है जिन्नर डायोड। और इसका दूसरा नाम क्या है, इसको और क्या बोलते हैं, रेगुलेटर, वोल्टेज रेगुलेटर के नाम से भी इसको जाना जाता है, किसको, जिन्नर डायोड को। क्लियर है जी। नेक्स्ट है हमारे पास, Gamma rays can be scan. तो गामा रेज के द्वारा क्या स्कैन किया जाता है, जो हमारे पास जीन म्यूटेशन होती है। Option number A is a right answer. Clear है। गामा रे से हम क्या स्कैन करते हैं, जीन जो हमारे पास म्यूटेशन होती है उसको हम स्कैन करते हैं। Option number A is a right answer. Next question है हमारे पास, सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन है the substance which conducted the current in a solid state, कि ऐसा जो ठोस अवस्था में भी धारा को संचालित करने वाला पदार्थ कौन सा है, तो वो कौन सा है जी, ग्रेफाइट। जो ग्रेफाइट होता है वो हमारे पास क्या करता है, सॉलिड में होता है, तो ये अपने में से इलेक्ट्रिसिटी को क्रॉस कर देता है। ठीक है, option number B is a right answer. Next question है Which set of the condition represent the easiest way to liquefy the gas. अगर हमें वे कौन सा तरीका है जिससे गैस को जल्दी से तरल अवस्था में लाया जा सकता है? तो देखिए हमेशा टेम्परेचर क्या होना चाहिए, तापमान कम होना चाहिए और प्रेशर क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए। कम तापमान और उच्च दाब के कारण से हम क्या कर सकते हैं, गैस को जल्दी हम क्या कर सकते हैं, लिक्विफाई कर सकते हैं, मतलब तरल अवस्था में लाया जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कहा गया है what is the colour of the light is related to, कि मतलब जो हमारे पास जो कलर रहता है लाइट का वो किस तरह रिलेटेड है, एम्पलीट्यूड। तो हर एक कलर का एम्पलीट्यूड क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट होता है। तो option number A is a right answer. Next question है हमारे पास, जो हमारे पास प्रिंसिपल है जो हाइड्रोलिक ब्रेक पे काम करते हैं, जो ऑटोमोबाइल को उठाया जाता है ऊपर, जो जब आप अपनी गाड़ी धुलाने जाते हो तो गाड़ी को ऊपर उठाते हैं, तो वो किस प्रिंसिपल पे काम करती है, मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। तो इसका सही आंसर क्या है, option number C, Pascal law. और जो हाइड्रोलिक ब्रेक्स होती हैं या हाइड्रोलिक लिफ्ट होती है, वो दोनों की दोनों लिफ्ट भी किस में काम करती हैं जी, पास्कल लॉ पे, और ब्रेक भी किस पे काम करती है, पास्कल लॉ पे। नेक्स्ट है हमारे पास जो best conductor of heat among of the following. तो इसमें से ये जो हमारे पास जो पदार्थ दे के रखे हैं, उष्मा का सबसे अच्छा चालक कौन सा है इसमें से, तो वो कौन सा है जी, मरकरी, पारा। ठीक है, जो ऑप्शन नंबर बी है that is the right answer, कि ये क्या है, गुड कंडक्टर होता है किसका, हीट का। नेक्स्ट है हमारे पास कहा गया है कि जो हमारे पास इलेक्ट्रोमाइक्रोस्कोप होता है उसका यूज़ कहाँ किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी, जो बैक्टीरिया और जो वायरस होता है उसकी संरचना को देखने के लिए। इम्पोर्टेंट है कि इलेक्ट्रोमाइक्रोस्कोप का उपयोग कहाँ किया जाएगा, बैक्टीरिया और जो वायरस है उसकी संरचना, जो स्ट्रक्चर होगा किसका, बैक्टीरिया और वायरस का, उसको देखने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर। नेक्स्ट है कि जो हमारे पास apparatus is used to locate the submerged object, कौन सा जो हमारे पास जलमग्न वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस प्रकार का उपकरण का प्रयोग किया जाता है। तो मैंने आपको बताया था कि पानी के अंदर अगर हमें कुछ भी पता लगाना है कि आगे कुछ है कि नहीं, तो हम किस चीज़ का यूज़ करेंगे, सोनार। तो सोनार की फुल फॉर्म क्या होती है मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, और रडार की भी लिख के बताइए, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट है। रडार हम कहाँ यूज़ करते हैं, और सोनार तो मैंने आपको बता दिया कि पानी के अंदर अगर हमें पता करना हो तो हम वहाँ पे इस चीज़ का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास कहा गया है कि जो हमारे पास रंग का कौन सा संयोजन दिन और रात के समय सबसे सुविधाजनक होता है, मतलब हम इजीली उसको देख सकते हैं। तो इसका सही ऑप्शन क्या है, लाल लाइट हमें दूर से दिख जाती है, लाल और हरा, तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहा गया है कि जो इंस्ट्रूमेंट है that measures and records the रिलेटिव ह्यूमिडिटी, कि जो हमारे पास आर्द्रता को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है, तो वो कौन सा उपकरण है जी? हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। इम्पोर्टेंट है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने के लिए बैरोमीटर, जो हमारे पास दूध की क्वालिटी को जानने के लिए जो हमारे पास होता है वो क्या होता है? लैक्टोमीटर। ठीक है जी, तो इसका जो सही ऑप्शन है, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो क्या है? ऑप्शन नंबर बी जो है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जो हमारी जो क्या है, जो हमारी गैलेक्सी है जिसको बोला जाता है मिल्की वे। ठीक है, तो मिल्की वे जो है उसकी जो शेप है, जो उसका आकार है वो किस तरह का है, तो किस तरह का है जी? स्पाइरल। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका वो सही आंसर है, option number C. Next question है हमारे पास, the different colour of the different star are due to variation. जो हमारे पास तारे होते हैं वो अलग अलग रंग के की विभिन्नता के कारण दिखते हैं, क्योंकि उनका जो टेम्परेचर होता है वो क्या होता है? डिफरेंट डिफरेंट होता है। ऑप्शन नंबर ए जो है, ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका सही आंसर है। Option number A is a right answer, क्योंकि हर एक तारे का क्या होगा, टेम्परेचर डिफरेंट डिफरेंट होगा, इसलिए वो हमें डिफरेंट डिफरेंट रंग के दिखते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा। हमारे चैनल UC live channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाले पेपरों में जो भी आपके CGL का जो पेपर है उसमें आप अपनी तैयारी पूरी कंटिन्यू रखें, क्योंकि आने वाली जो सीरीज़ें हैं, जो PYQ हैं, जो आपको बहुत बहुत ही क्या इम्पोर्टेंट रहेंगे, आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएंगे। तो हमारे साथ जुड़कर अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें। नेक्स्ट है कि जो हमारे पास ऊनी कपड़े होते हैं वो शरीर को गर्म रखते हैं, क्योंकि वो हमारे जो होते हैं वो हमारी गर्मी को बाहर नहीं जाने देते, मतलब wool is the bad conductor. ठीक है जी, वो हीट को बाहर नहीं निकलने देते, हमारी बॉडी से हीट को बाहर नहीं निकलने देते। ऑप्शन नंबर जो है B is a right answer. Next question है हमारे पास, if the length of the simple pendulum is half then the period of the oscillation. अब हमारे पास पेंडुलम का क्या होता है, T is equal to 2 pi under root L upon में g। कहा गया कि अगर मैं लेंथ को हाफ कर दूं तो टाइम पीरियड पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, जितने से मैं डिक्रीज करूंगा, डिक्रीज बाय अ फैक्टर, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि धुंध के कान होते हैं, जो धुंध पड़ती है उसके क्या कान होते हैं कि जो हमारे पास water vapour at a low temperature, option number C, कम तापमान पर जल बाष्प होना, ऑप्शन नंबर सी जो है उसके कारण क्या आती है, धुंध आती है।
क्लियर है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहा गया है कि अगर कोई प्लेयर जो है गेंद पकड़ने के लिए अपने हाथों को नीचे खींचता है तो उसका क्या मतलब होता है। तो वो क्या करता है, जो हमारे पास टाइम है, क्योंकि हमारे पास इम्पल्स क्या होता है, impulse is equal to P2 minus में P1 over में T। Clear है। तो force is inversely proportional to क्या होती है, टाइम होता है। तो हमारे पास इसका जो सही ऑप्शन है, तो बोला गया कि गेंद को पकड़ते समय एक खिलाड़ी अपने हाथों को नीचे की ओर खींचता है ताकि कि उस पर फोर्स क्या हो जाए, कम हो जाए, फोर्स क्या हो जाए उस पर कम हो जाए और उसके हाथों को चोट ना पहुंचे। तो ऑप्शन नंबर ए जो है उसका सही आंसर है। क्लियर है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर बैरोमीटर हमें ये रीडिंग बताता है कि अचानक से घट जाती है तो इसका मतलब क्या होता है। तो इसका मतलब ये होता है कि हमारे पास जो एक्सट्रीमली कि बेहद तूफानी होगा, कि अब जो हमारे पास जो मौसम है, जो इसके बाद जो भी होगा उसमें क्या होगा, एक्सट्रीमली स्टॉर्मी, जो हमारे पास बड़ा ज़्यादा तूफान आएगा। ऑप्शन नंबर बी जो है, अगर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि बैरोमीटर की रीडिंग क्या करती है, सडनली गिर जाती है, तो इसका मतलब है कि भाई अब तूफान आने वाला है। ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास कहा गया है कि अगर एक टावर के ऊपर से गिरता एक कण समान रूप से ज़मीन पर कुछ दूरी पर गिरता है तो टावर की ऊंचाई के बराबर होता है। निम्नलिखित में से कौन सा पाथ कण द्वारा किया जाता है, तो उसके द्वारा कौन सा पाथ फॉलो किया जाएगा, तो वो कौन सा होगा, पैराबोलिक। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर है। अब पैराबोलिक पाथ क्या होता है, ये होता है यहाँ से मैंने ऑब्जेक्ट को फेंका तो वो ऐसे आएगा, तो इसको बोलते हैं पैराबोला। मतलब इसकी जो इक्वेशन होती है y is directly proportional to x square होती है। जैसे हम जहाज से किसी भी बॉम्ब, जैसे जहाज से बॉम्ब गिराते हैं तो उनकी जो शेप होती है वो भी क्या होती है, पैराबोलिक शेप फॉलो करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका वो सही आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं, जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप वाज जो इन्वेंटेड बाय, जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप था उसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था, तो नोल एंड जो हमारे पास रुस्का, जो रुस्का है उनके द्वारा इस जो इंस्ट्रूमेंट है, जो ये हमारे पास इलेक्ट्रो माइक्रोस्कोप है, इनके द्वारा इसकी इन्वेंशन की गई थी, इसका आविष्कार किया गया था। Option number A is a right answer. Next है कि बादल वाली रातों की तुलना साफ रातें क्या होती हैं, ठंडी होती हैं। क्यों होती हैं? क्योंकि जो हमारे पास हवा होती है वो जो क्या होती है, जल्दी ट्रांसफ़र हो जाती है, किसकी वजह से, हीट रेडिएशन की वजह से। ऑप्शन नंबर सी जो होते हैं, क्योंकि ठंडी हवाएं नीचे रहती हैं और गर्म हवाएं ऊपर रहती हैं। ठीक है जी, तो ये ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक गैस थर्मामीटर एक तरल थर्मामीटर की तुलना में अधिक संवेदनशील होता है क्योंकि गैस, ठीक है, जो हमारे पास थर्मामीटर होता है, जो गैस थर्मामीटर होता है मोर सेंसिटिव होता है then a liquid जो है थर्मामीटर, क्योंकि जो हमारे पास गैस होती है, ठीक है, जो हमारे पास गैस होती है वो क्या करती है, does not change the state easily. Option number D, कि आसानी से अपनी स्टेट को बदलती नहीं है। मतलब गैस जो होती है, जैसे लिक्विड है, अगर टेम्परेचर को बढ़ाऊंगा तो वो क्या करेगा, लिक्विड किस में कन्वर्ट हो जाएगा, गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। बट जो गैस है, अगर गैस थर्मामीटर होंगे तो वो इजीली अपनी स्टेट को चेंज नहीं करती है। ऑप्शन नंबर जो इसका हमारे पास है वो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहा गया है which one of the following is use to the sun glasses. Sun glasses में कौन सा ग्लास यूज किया जाता है, तो वो कौन सा था, ऑप्शन नंबर सी, जो क्रुक्स ग्लास होते हैं वो हमारे जो सन ग्लासेस जो सूरज में जो हम दिन में पहनते हैं उसमें कौन सा ग्लास होता है, ऑप्शन नंबर सी जो है सही आंसर। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे साथ अपने क्वेश्चनों के आंसर कर रहे होंगे और मुझे लास्ट में अपना क्या भेजेंगे, स्कोर जरूर भेजेंगे और हमारी इस वीडियो को लाइक और कमेंट और शेयर जरूर करें। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि जो हमारे पास स्पीड ऑफ लाइट है with the rise in the temperature of the medium, कि अगर मैं जो हमारे पास टेम्परेचर बढ़ाऊंगा तो जो स्पीड ऑफ लाइट है वो भी इंक्रीज करेगी, राइज कर जाएगी। नहीं जी, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, रिमेन्स अपरिवर्तित रहती है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ऑप्शन नंबर जो सी है वो इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहा गया है कि बैरोमीटर की रीडिंग सडनली गिर जाती है तो वो क्या इंडिकेट करवाती है। ये क्वेश्चन फिर रिपीट हो गया है, तो इसका जो सही आंसर है क्या बताएगा जी, तूफान आने वाला है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि good conductor of the electricity, जो इलेक्ट्रिसिटी का सबसे अच्छा जो कंडक्टर होता है, चालक होता है, वो क्या होता है, ग्रे। क्या होता है जी, ग्रेफाइट। ऑप्शन नंबर डी जो है that is the right option. Next question है, जो हमारे पास सन से जो गर्मी आती है, सूर्य से जो ऊष्मा पृथ्वी पर किसके द्वारा पहुंचती है, कौन सी प्रोसेस होती है, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो क्या है, सही आंसर है। ऑप्शन नंबर सी रेडिएशन। मैंने आपको बताया है कि जो वैक्यूम में जो भी हमारे पास हीट ट्रेवल होती है वो किसकी वजह से होती है, रेडिएशन की वजह से होती है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि अगर निम्नलिखित में से किस स्थिति में गतिज ऊर्जा का प्रयोग कार्य करने के लिए किया जाता है। ठीक है, कि जो हमारे पास गतिज ऊर्जा है, गतिज ऊर्जा क्या होती है, जब हमारी बॉडी क्या हो, मोशन में हो। ठीक है, जब मोशन में होगी तो उसमें कौन सी ऊर्जा आएगी, गतिज ऊर्जा। अब गति ऊर्जा होती क्या है, काइनेटिक energy होती है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, हाफ एम इंटू में बी स्क्वायर। कि हमारे पास काइनेटिक energy का फॉर्मूला ये रहता है, और ये तब होगी जब बॉडी किसमें होगी, मोशन।
और पोटेंशियल energy तब होती है जब बॉडी क्या होती है, रेस्ट में होती है। इसका फॉर्मूला होता है mgh। Clear है, mgh wait और हाइट पे, कि किसी ऑब्जेक्ट को मैं उठाता हूँ और किसी हाइट पे लेके जाता हूँ तो यही क्या आ गई, उसकी हाइट आ गई, और इसका ऑब्जेक्ट का जो मास था वो m था, इस पे ग्रेविटी कितनी लग रही है, g लग रही है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हुआ, driving a car to cover a distance, दूरी तय करने के लिए कार का चलना। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका वो सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जो हमारे पास velocity time graph of a particle represent by the y is equal to mx plus c, then the particle is moving। अब ये हमारे पास क्या होती है, y is equal to mx, mx plus c जो होती है ये स्लोप की इक्वेशन होती है। किसकी इक्वेशन होती है, स्लोप की इक्वेशन होती है। क्लियर है। अब जो स्लोप होती है वो क्या होती है, स्लोप होती है tan theta. क्या होती है, tan theta. Tan theta भी क्या होती है, स्लोप होती है। और जो हमारे पास एक्सेलरेशन होती है, एक्सेलरेशन क्या होती है कि वेलोसिटी में चेंज हो रहा है, तो b2 minus में b1 over में t2 minus में t1, तो ये होती है एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन और जो हमारे पास tan theta जो होती है that is equal to b2 minus में b1 over में ये, तो ये हमें क्या बता रही है, एक्सेलरेशन, मतलब एक्सेलरेशन क्या है, कांस्टेंट है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका वो सही आंसर है। जो इसका ग्राफ रहता है, देखिए मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि स्लोप निकालने का जो हमारे पास ये होता है हमारे पास कि जब हमारे पास पार्टिकल यहाँ पे था, ए पोजीशन पे था और बी पोजीशन पे पहुँचा, जब ए पे था तब टाइम कितना था, t1 था, और जब हमारे पास यहाँ पे वेलोसिटी कितनी थी, b1, B position पे पहुँचा तो इसकी वेलोसिटी थी b2 और टाइम कितना था, t2। और यहाँ से हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं c, ये होता है थीटा। अब स्लोप क्या होती है, tan theta, तो जितनी ज़्यादा स्लोप होगी ऑब्जेक्ट उतना ही फास्टर होगा। तो यहाँ पे हमारे पास बोला गया है वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो x is equal to the particle is moving with the constant acceleration, तो एक्सेलरेशन क्या रहती है उसकी, कांस्टेंट रहती है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास कहा गया है निम्न में से कौन सा सबसे पहले हुआ, तो जो हमारे पास ऑप्शन नंबर सी है जो sent the first wireless signal, जो हमारे पास मैक्रोनी थे, जो गुलिमिनो मैक्रोनी थे, उनके द्वारा पहला सिग्नल भेजा गया था, इन्होंने ये इवेंट जो है वो सबसे पहले किया था। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। उम्मीद करता हूँ कि आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। आप मुझे अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में ज़रूर भेजेंगे। तो आज की क्लास हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। धन्यवाद। अपनी तैयारी को हमारे साथ जुड़कर ऐसे ही कंटिन्यू रखें।